हालो एवर्वर्वान गूड मॉर्निंग कैसे हो आप सब आए हो इद्धा मच्छे और मस भले चंगे होंगे और आज सुबा मॉर्निंग में अनुष का फुट बॉल है तयार हो रहा है नास्ता कर रहा है अभी आज जाएगा मुलन में उसका फुट बॉल रहता है तो अभी त आएगा फिर अभी तो एक घंटा हो गया उसको आग भी गया है घर पे तो बैड न्यूज लेके आया कि उसको पीठ में किसी ने बॉल फेका और उसको पीठ पे इतना जूर का लग गया कि पूरा बॉल खाओ बन गया है मतोब ऐसा रैड हो गया था पूरा रो रहा था तो पिर उसको मैं दवा लगाई ओमनी जल करके फॉस्टेट बॉक्स मैं रखती हूं क्योंकि उनको हमेशा लगता रहता है नुचको तो आज मेरी तब्यद भी अच्छी नहीं थी सर्दी जुखाम है तिसकी वज़त से आज मैं बहुत लेट करके उठी और सुबह एक बार उठके पानी वानी भरके सो गई थी खली और इसके बाद इसको थवा लगा रही हूं पूरा लाल हो गया है पीठ और देखिए किता जादा गहरा लगा था कि उसको मुलोन से आने म काफी टाइम भी लगा फिर भी अभी पूरा लाल है एकदम तो फिर उनी जिल लगा रही हूं मैं उससे ठीक हो जाएगा और रात में तब यह थोड़ा खराब था मेरा तो मैं किचन साफ नहीं की थी सो गई थी तो अभी सुबह उठी हूं पाई भरके सो गई थी बापिस स तो फिर पूरा किचन फैला हुआ था फ्रूट वगेरा वो जो लाए थे रात में आचन निकाल के बाहर वैसे रख दी थी बैग में से तो पूरा मुझे किचन साफ करना है बहुत गंदा हो गया था रात में मन नहीं किया और दुखाम इत्ता जादा थाल का बुखार भी आ अज मौसम साफ है थोड़ा धूप निकला है अच्छा और बारिश नहीं है आज थोड़ा भी तो अच्छा लग रहा है सब लेकिन जुखाम इतना ज्यादा था रात को काढ़ा बना के पी थी थोड़ा सा थोड़ा रेश्ट हुआ है आज और अभी फ्रोट्स को मैं रख दीती हूं सारा और कीचन का पूरा सामान धर धर फैला हुआ था बहुत सारा क्योंकि पापा सुनके सारे सामान रात में लाते हैं तो बच्चे लोग वैसे निकाल निकाल के रख दिये थे तो हर जगा मैं अपने जगा पे सब फ्रोट्स बरतन धोने में मुझे कीचन पूरा साफ करते करते आदा घंडा लग जाएगा क्योंकि बहुत सारे बरतन निकले थे और फिर कीचन भी पुरा घंडा हो गया है तो मैं साफ कर रही हूं बरतन मैं धो लेती हूं इसके बार मैं नहा ले हूं फूले बरतन तो इत्ता खाना नहीं बना था लेकिन बच्चे लोग है बार बार पानी वानी पीते हैं तो निकल जाता है सब अभी मैं खाना बना लेती हूं ए मैंने रात में भीगा दिये थे काबुली चना और छोटा चना और मूं और इसमें था थोड़ा सा दाल सब भीगा के रखी हूं इसका भीक्स भाजी बनाने वाली हूं मैं और इनको ऐसा भाजी बहुत पसंद आता है क्योंकि टिफिन ले जाते हैं सुबे तो सूखा भाजी रहता है और टिफिस दो पहर दो बजे खाना खाते हैं तो अच्छा नहीं लगता खाने में इसके अच्छे से तो मैं का अपना कुकर रख दी हूं गरम होने के लिए और फिर भाजी एक अलू डालू दूंगी और बाकी का कुछ ऐसा डालूंगी नहीं दाने में ही बनाऊंगी मैं और मसाले पीस लेती हूं मैं सारे मसाले मैं खड़े निकाल के पीसूंगी मैं थोड़ा सा खली गरम मसाला एड़ करूंगी वैसे भी खड़ा गरम मसाला भी मैंने सारा डाला हुआ है पीसने के लिए रखा हुआ है निकाल के मेरा कुकर गरम हो गया है मैं तेल डाल दूँगी इसमें तेल थोड़े जादा ही लगते हैं क्योंकि मसाले वाली भाजी में मसाले पकने के लिए तेल लगता है तो मैं थोड़ा जादा ही तेल डाल रही हूँ और मिक्सर मेरा रखने की जगह इसा नहीं बना है तो मैं नीचे मिक्सर रखती हूँ खाकर इसको यूज करना पड़ता है मुझे तो मैं मसाले को पीस लूँगी जब तक मेरा तेल गरम हो रहा है मैं मसाला पीस लूँगी और दोस्तों वीडियो को मेरे लाइक कर देना आप लाइक नहीं करते पूरा वॉच नहीं करते मेरे सब्सक्राइबर भी नहीं बढ़ रहे हैं तो प्लीज वीडियो को थोड़ा लाइक करके सपोर्ट कीजे मुझे भी तो मसाले को मैं पीस लेती हूँ और तेल मेरा लाल मैं मेरा तबियत नहीं ठीक था इसके लिए मैंने सारी मेरी बहन जो लोग वीडियो ब्लॉग बनाती हैं अच्छे से मेकप अच्छे से साड़ी कपड़े वगएरा सब पहन के लोग वीडियो बनाती हैं तो मेरा तो घर इसे घर पे बनाती हूँ तो मैं सोचते हूँ घर में जैसा रहती हूँ वैसे ढंक से अपना दिखा द क कंथा लाल हो रहा है इलागाना है इगर मेरा चावल रखी थि वाजू में चावल भी पक राय खुका जाती में याल बाजी काफी टाइम हो गया है, मेरे कांट प्याज लाल हो गया है, अभी मैं मसाले को अच्छे से डाल कर भूल लूँगी उसमें, खाना बनाना अच्छा लगता है दोस्कों, लेकिन अगर तबियत नहीं अच्छा रहता तो कुछ भी नहीं अच्छा लगता, और जुखाम मुझे बहुत दिन के बाद हुआ है, इसलिए जब भी होता है, जुखाम तो मुझे बहुत तंग करता है, बुखार भी आ जाएगा और दो-चार दिन हटे भर परिशान करता है, तब भी जाता है, जुखाम जल्दी जाता नहीं है मेरा, और साल बर में एक ही दो तो काट लूँगी, मेरे मसाले देखी, जल्दी-जल्दी पक रहे हैं, मसाले लगभग पक जा रहे हैं, और आजू मेरे काट की रखा हुआ है, सब खाली डालूँगी, चावल भी मेरा उदर पक गया है, चावल का गैस मैंने बंद कर रो कर रखा है, अब देखी, मसाले भी तेल छोड़ने लगे हैं, मसाले लाल हो गए हैं हमारे और खुश्बू भी बहुत अच्छी आने लगी है अभी हमारे मसालों में से तो मैं यह सब जो बीगा के रखी हूँ छोले छोला सारा डाल दूँगी मैं उसमें चन्न बगारा रात में भीगाई थी तो अच्छे से से और इसको मैंने दो-चार बार वाश भी कर लिया है, अच्छे से क्लीन कर लिया था, मैं मिक्स कर दूँगी सारा, मसाले में डाल कर, बच्चे लोग भी उठ गए हैं, और पानी डाल दूँगी, जितना हमें चाहिए, इतना पानी डाल दूँगी, और स्वात के अंसान नमक ड लगा दूँगी, ये तब तक सीटी बजेगा, और इधर मैं आटा सान के पूरी बना लेती हूँ, इनको तो रोज पूरी चाहिए, जब सक बारिस रहेगी, इनको रोज का तेल वाला खाना बहुत पसंद आता है, वहां में तो नहीं अच्छा लगता लेकिन अभी बोलते ह रही है, मेरा छोले की भाजी भी तैयार हो जा रही है, अभी दो तिन सीटी अल लग जाएगा, तो ये भाजी भी बन जाएगी मेरी, बन गई, वो नहां के आ गए है, तुनको अभी नास्ता चाहिए, आज तो वैसा भाजी बन डाए, तो नास्ता ऐसा करेंगे, नहीं तो सुबे करते हैं, तो मैं सीटी खोल लूँगी, और मेरा भाजी अच्छे से गल चुका है, देखे, तो मैं इनको पूरी छोले की भाजी और पूरी दे देती हूं नास्ता करने के लिए, नहीं तो रोज का ये बादाम, और फ्रूट्स का नास्ता करते हैं, और अभी तो कर दीजिएगा, मिलती हम नेस्ट वीडियों में, बाई बाई